Hello friends, welcome back. जैसा कि मैंने कल आपको पढ़ाया था विलियम शेक्सपियर का जो चैप्टर था उसका पहला स्टैंजा, आज मैं आपको दूसरा स्टैंजा पढ़ाने वाला हूँ। चलिए शुरू करते हैं हमारा दूसरा stanza. Oh no, it is an ever fixed mark that looks on tempests and is never shaken. It is the star to every wandering bark whose worth's unknown, although his height be taken. ये है इसकी स्टेंजा की लाइंस। चलिए रेफरेंस पढ़ते हैं, क्या लिखना हमें रेफरेंस में। जैसा कि मैंने आपको पहले भी कल भी बताया था कि stanza this, this stanza has been taken from the, वैसे भी लिख सकते हैं और ऐसे भी लिख सकते हैं। हमको मेन क्या है कि वही लिखना है जो राइटर है रेफरेंस में और जो पोएम का नाम है। चलिए शुरू करते हैं। इस, इन्होंने इसमें रेफरेंस और कॉन्टेक्स्ट जो है वो एक ही साथ दे दिया है। चलिए पहले रेफरेंस पढ़ेंगे। This stanza appears in the 116th sonnet entitled Let Me Not to the Marriage of True Minds. ये जो स्टैंजा है वो दिखाया गया है किसमें? 116 सोनेट गाथा में। किसकी? विलियम शेक्सपियर की, जिसका नाम है Let Me Not to the Marriage of True Minds. It was addressed to W H. W H एक व्यक्ति है जिनकी फुल फॉर्म नीचे दे रखी है। ये डब्ल्यू एच के बारे में बताया गया है। आ यंग लॉर्ड, एक जवान कम उम्र का राजा, नेम्ड हेनरी रियोथेसली। हेनरी रियोथेसली जो बहुत ही कम उम्र का राजा था, कहाँ का? साउथहैम्पटन का। अर्ल मीन्स होता है राजा। The poem is one of the loveliest sonnets of Shakespeare. ये जो पोएम है ये जो विलियम शेक्सपियर की काफ़ी लोकप्रिय पोएम्स में से एक है। एंड एक्सप्रेसेस, और बताती है his deep faith in the power of true love, और जताती है, बताती है गहरा विश्वास या अत्यधिक विश्वास किसमें? सच्चे प्रेम की शक्ति में। The poet points out, poet points out, poets बताता है दैट कि True love does not change with external changes in life. हमारी लाइफ में जो बाहरी परिवर्तन होते हैं उसका प्रभाव नहीं पड़ता है किस पर? ट्रू लव पर। इट इज इटर्नल, यह शाश्वत है, अनंत है, एंड परमानेंट, सदा के लिए रहने वाला है। ये हो गया इसका रेफरेंस एंड कॉन्टेक्स्ट। अब एक्सप्लेनेशन पढ़ते हैं। The poet expresses his deep faith in the power of true love. Poet जो है वो बता रहा है, जता रहा है अपना अत्यधिक विश्वास किसमें? In the power of true love, सच्चे प्रेम की शक्ति में। बाय सेइंग, यह कहकर, दैट कि it is always steady and firm, यह हमेशा स्थिर, नियमित रहता है और फर्म रहता है, अटल रहता है। फर्म मीन्स अटल रहता है। नथिंग इन द वर्ल्ड, दुनिया में कोई भी वस्तु या कोई भी चीज, दुनिया की ऐसी कोई भी चीज नहीं है, can shake it from its place, जो इसे इसकी जगह से हटा सके। It is like the pole star, यह एक ध्रुव तारे की तरह है। क्या? प्रेम, सच्चा प्रेम, जो किसकी तरह है? ध्रुव तारे की तरह है। दैट गिव्स, जो देता है गाइडेंस, मार्गदर्शन, टू द शिप्स, जहाजों को, मूविंग इन दी ओशियन, जो समुद्र में चलते हैं, अंधेरे में जो समुद्र में चलते हैं, ध्रुव तारे की रोशनी से चलते हैं, कौन? जहाज। इट रिमेन्स अनएफेक्टेड, यह अप्रभावित रहता है, बाय द स्टॉर्म्स, आंधियों के द्वारा, एंड टेम्पेस्ट्स, तूफानों के द्वारा। Of life. It remains unaffected by the storms and tempests of life. यह जीवन में जो भी परेशानियां, जो भी दुविधाएं आती हैं तूफान या आंधी के रूप में, उनसे अप्रभावित रहता है सच्चा प्रेम। एंड गाइड्स, और बताता है the path of true lovers, मार्गदर्शन करता है, बताता है, रास्ता बताता है किसका? सच्चे प्रेमियों को।
It is extremely effective to lead the lovers to the right path. यह बहुत ज़्यादा प्रभावित करता है और बताता है सही रास्ता सच्चे प्रेमियों को, फेथफुलनेस वफादारी का, and loyalty. Its value and importance, इसका जो मूल्य है और महत्व है, इन लाइफ जीवन में, can not be easily judged, आसानी से बदला नहीं जा सकता, कम नहीं हो सकता। But its depth and force can be realised by everyone, लेकिन इसकी जो गहराई है, इसकी जो शक्ति है, वो प्रत्येक व्यक्ति के द्वारा महसूस की जा सकती है। अब हम कमेंट्स पढ़ेंगे जिनको हम निष्कर्ष कहते हैं कि हमने इस ऊपर वाले स्टैंजा में क्या पढ़ा है, पोएट्स हमें क्या बताना चाह रहा है। इन दिस स्टैंजा, इस स्टैंजा में द पोएट हैज कंसंट्रेटेड, कंसंट्रेटेड मतलब ध्यान लगाया है, केंद्रीकृत, हिज अटेंशन अपना ध्यान लगाया है केंद्र पे, टू प्रूव यह साबित करने के लिए, दैट लव इज अनचेंज्ड, प्रेम जो है वो कभी नहीं बदलता, एंड वंस इस वंस स्टार्टेड, और जब एक बार यह हो जाता है, इट रिमेन्स यह रहता है, द सेम एक जैसा, all through the life of man, एक व्यक्ति एक मनुष्य के जीवन में हमेशा ही एक जैसा रहता है जब ये एक बार हो जाता है। Shakespeare has made use of beautiful metaphor to prove his point of view. Shakespeare ने मेटाफर फिगर ऑफ स्पीच का यूज किया है इसे साबित करने के लिए इस स्टैंजा में। He compares time to the pole star, उसने, किसने, कवि ने, पोएट ने समय को कंपेयर किया है किससे, पोल स्टार ध्रुव तारा से, which is always fixed at the same place. ध्रुव तारा जो है वो अंतरिक्ष में हमेशा एक ही स्थान पर रहता है। The lovers have been compared to the ships, जो प्रेमी हैं वो कंपेयर किए गए हैं किससे, शिप्स से, जहाजों से। मूविंग इन द डार्कनेस, जिस तरह जो शिप्स हैं वो ध्रुव तारे की रोशनी की सहायता से समुद्र में चलते हैं, उसी तरह जो प्रेमी हैं वो भी प्रेम की राह पर चलते हैं। Moreover love is so valuable, अत्यधिक प्रेम इज सो वैल्यूएबल, बहुत ही प्रभावी है, बहुत ही मूल्यवान है। दैट टू जज इट्स ट्रू वर्थ इज इम्पॉसिबल, जिसको जज करना, इसकी सच्चे भाव को या इसके सच्चे महत्व को जज करना, जानना इम्पॉसिबल है, नामुमकिन है। तो चलिए आज हमने दूसरा स्टैंजा शुरू खत्म कर दिया है। अगली क्लास में मिलेंगे, तीसरा स्टैंजा इस चैप्टर का लेके आएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद आपका।